नमस्कार, जय हिंद। मैं हूं आपका दोस्त kavi Aadi Ganesh. प्रारंभ करते हैं कक्षा 9 का जो kritika जो पुस्तक अपनी, उसका पांचवा पाठ है, जो आखिरी अध्याय है, उसका दूसरा भाग। कल कुछ टेक्निकल दिक्कत की वजह से वो पार्ट है जो एक पार्ट के अंदर ही पूरा वीडियो अपलोड है जो नहीं हुआ। दूसरे भाग में आज में हम इस अध्याय को कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए, कुछ कारणवश ये देहरादून आ जाते हैं और यहीं पर आगे क्या कुछ घटनाक्रम चलता है लेखक महोदय के साथ में, उनको हम देखेंगे और जहाँ से जिन पंक जो पंक्तियाँ पूछी जा जा सकती है उसको मैं आपको अंडरलाइन करवाता चलूँगा। अनुरोध आपसे, वीडियो को आप लाइक कर दें, सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दें। पहली बार देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक कर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लें ताकि हर वीडियो की सूचना मिलती रहे। और टेलीग्राम चैनल अपना ये है ही, kavi Aadi Ganesh हिंदी नाम से चैनल है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, ज्वाइन कर लेना। कल से आगे हम अध्याय को शुरू करते हैं। जीवन के अंदर घटनाक्रम लेखक महोदय के साथ में ऐसा हुआ कि वो देहरादून आ गए और संयोग फिर ऐसा हुआ कि उसी वर्ष जो इनके गुरुजी थे, जिनसे ये दिल्ली के अंदर सीखने गए थे पेंटिंग क्लास लेने, उसी वर्ष गुरुवर श्री शारदा चरण जी वकील ने, ये लिख लीजिएगा गुरुवर कौन है इनके, शारदा चरण जी वकील ने देहरादून में ही क्या पेंटिंग क्लास है तो खोल ली थी। मेरे सौभाग्य से वह बंद हो गई तो मैं अक्सर सोचता कि कविता और कला की दुनिया में जो अब तक मेरी एकांत दुनिया रही थी, किसी से उसे गरज नहीं थी, और अब भी बहुत कुछ वैसी ही बात है। अब मैं कहाँ हूँ, मेरी आंतरिक दिलचस्पियों से किसी को दिलचस्पी नहीं थी। मैं क्या सोचता हूँ, मेरा नज़रिया क्या है, उससे किसी को कोई सरोकार नहीं था, वास्ता नहीं था। और मैं मुँह खोल कर कुछ कह नहीं सकता था किसी से। अपने से बड़ों का, गुरुजनों का अदब लिहाज, उनके सामने मुँह न खोलना शायद मेरी घुट्टी में ही पड़ा था, मेरी संस्कारों में था, मुझे घुट्टी यही पिलाई गई थी। और घरों में आपने सुना होगा कि कोई किसी का आक्रामक स्वभाव होता है कि तब तो घुट्टी भी की दीड़ी है मोहन दादा की, बियाल जी तू करे, सुना होगा ऐसे, वही बात है। अपनी बहुत ही आंतरिक एकांतिकता यानी एकाकीपन, अकेले रहने की प्रवृत्ति का मैं अभ्यासी तो हो ही गया था, मगर अंदर से बहुत खिन्न और दुखी था और परिस्थिति के साथ सामंजस्य बैठाने की कोशिश कर रहा था। कर्तव्य जहाँ तक हो सकता था। ऐसे में न जाने क्यों एक दिन यूं ही वही सोनेट, एक प्रकार का छंद, मैंने बच्चन साहब को क्या कर दिया, पोस्ट कर दिया। बच्चन गर्मियों की छुट्टियों में देहरादून आए, बृजमोहन गुप्त के यहाँ पर ठहरे थे। तो बच्चन गर्मियों की छुट्टियों में आए तो कहाँ पर ठहरे, बृजमोहन गुप्त के यहाँ पर। इत्तेफाक से, संयोग से देखिए कि यही बृजमोहन गुप्त मेरे भाई के क्या मित्र, बृजमोहन गुप्त कौन है, इनके भाई के मित्र, और उनके पिताजी जो है वो मेरे पिताजी क्या पड़ोसी और मित्र रह चुके थे देहरादून में ही। ठीक है, बृजमोहन के साथ बच्चन डिस्पेंसरी में आकर मुझसे मिले। तो बृजमोहन के साथ बच्चन कहाँ पर आकर मिले, डिस्पेंसरी में इनसे आकर मिले। एक दिन मेहमान भी रहे ये।
और वह बच्चन की शुरू शुरू की धूम का ज़माना था, जब बच्चन साहब का जलवा होता था, उनके जो मधुशाला वगैरह और उनका बड़ा बोलबाला था। प्रबल झंझावत साथी देहरादून के उसी साल की यादगार है, किस जोर की आंधी, किस जोर की आंधी आई थी, उफ, कितने बड़े बड़े पेड़ बिछे पड़े थे सड़कों पर, टिन की छतें ही छतें छतें की छतें ही उड़ गई थी और बच्चन उसी आंधी बारिश में गिरते हुए पेड़ के नीचे आ जाने से बाल बाल बचे। हम सबका ये सौभाग्य। आज मैं स्पष्ट देख रहा हूँ कि जो तूफान उनके मन और मस्तिष्क की दुनिया में गुजर रहा था वह इससे भी कहीं अधिक प्रबल था। पत्नी वियोग हाल ही में हुआ था और कैसी पत्नी का वियोग जो इस मस्त नृत्य करते शिव की उमा थी, आत्मा से अर्धांगिनी, निम्न मध्य वर्ग के सन तीस के भावुक आदर्शों और उत्साहों और संघर्षों की युवा संगिनी। मैं कल्पना ही कर सकता हूँ कि वह कवि के लिए क्या कुछ न रही होगी। एक निश्चल कवि जिसके आर पार आप देख सकते हैं, बात का धनी, वाणी का धनी, हृदय मक्खन, संकल्प फौलाद, ऐसे व्यक्ति की, ऐसे व्यक्ति की वो साथी। तो देखिए हरिवंश राय बच्चन, जैसे कि मैंने आपको बताया था अभी, उनका जिक्र कर रहे हैं। एक और बरखा की याद आ गई इस देहरादून की सी ही, किसी नहीं मगर भरी बरसात की झमाझम। बरखा इलाहाबाद की गाड़ी पर पहुंचना था, रात का वक्त, मेज़बान इसरार कर मेज़बान इसरार कर रहे हैं, जो स्वागत सत्कार करने वाले क्या निवेदन कर रहे हैं, इसरार यानी निवेदन कर रहे हैं, आग्रह कर रहे हैं, अनुरोध कर रहे हैं। भाई इस वक्त कुली न तांगा कैसे जाओगे, कोई कुली है न तांगा, जाओगे कैसे, सुबह तक रुक जाओ। मगर नहीं, बच्चन ने बिस्तर कंधे पर रखा और स्टेशन की तरफ रवाना हो गए। बिस्तर कंधे पर रखा और <coughs> देखिए परीक्षा में सवाल यहाँ से बन सकता है, नोट कर लीजिएगा एरो लगाकर। ये बच्चन शब्द नहीं दे और लिख दे बिस्तर कंधे पर रखा और स्टेशन की तरफ रवाना हो गए। तो इस अध्याय के अंदर आ, किस तरह आखिरकार मैं हिंदी में आया, यहाँ पर किसने है जो बिस्तर कंधे पर रखे और स्टेशन की तरफ रवाना हो गए, तो बच्चन। जहाँ पहुँचना था वक्त पर पहुँचे। इलाहाबाद मुझे बच्चन ही खींचकर ला सकते थे। कोई इस संभावना की कल्पना भी नहीं कर सकता था, मैं स्वयं भी नहीं, और उस पर मैं बच्चन को तब जानता भी कितना था, बराए नाम के, मतलब नाम के लिए दिखाने को केवल। मगर उस परिचय के जितने भी क्षण थे सटीक थे, वो डिस्पेंसरी में मिले थे इनसे थे, वो मात्र क्षण ही थे, मात्र क्षण ही, केवल पल ही। आजकल की तरह ही मैं बहुत कम ही आता जाता या किसी से मिलता जुलता था। मुझे इसकी कभी कोई ज़रूरत सी महसूस ज़रूरत सी न महसूस हुई। शायद ऐसा वहम मुझे था, जो वहम ही था कि मेरी निजी एकांत की दुनिया में मेरे साथ चलने वाला कोई नहीं है, और क्यों हो। खैर, छत्तीस सैंतीस सैंतीस अड़तीस साल के थे, जी हाँ, तो बच्चन ने मुझसे कहा, तुम यहाँ रहोगे तो मर जाओगे, तुम यहाँ रहोगे तो मर जाओगे। ये किसका कथन है पूछा जा सकता है, नोट कर लीजिए आप। बच्चन साहब का कथन है और तुम यहाँ पर कौन है? स्वयं लेखक महोदय, ठीक है। चलो इलाहाबाद और एमए करो इत्यादि। तुम यहाँ रहोगे तो मर जाओगे, चलो इलाहाबाद और एमए करो, किसका कथन है? बच्चन साहब का। और हमारी दुकान पर बैठने वाले देहरादून के प्रसिद्ध डॉक्टर मुझसे कह रहे थे, तुम इलाहाबाद जाएगा तो मर जाएगा। और यहाँ पर ये डॉक्टर वाले बैठने वाले ये कह रहे कि तू इलाहाबाद जाएगा तो मर जाएगा, और बच्चन साहब कह रहे तुम यहाँ रहोगे तो मर जाओगे। मगर मैं तो देख चुका था कि फेफड़े के मरीजों के लिए, गरीब गुरबा के लिए वह क्या नुस्खा लिखते थे। Calcium lactate three times a day, कि कैल्शियम लैक्टेट लेनी है तीन टाइम एक दिन में। कैल्शियम लैक्टेट उन दिनों दो आने में एक आउंस आता था। मैं अपने दिल में बेफिक्र था। इलाहाबाद आया तो बच्चन ने क्या किया? बच्चन के पिता मेरे लोकल गार्जियन के खाने में दर्ज हुए। उन्होंने उर्दू फारसी की सूफ़ी नज़मों का एक संग्रह बड़े स्नेह से मुझे दिया था। वह आशीर्वाद अरसे तक मेरे साथ रहा और एक अर्थ में अब भी है। और बच्चन ने एमए प्रीवियस और फाइनल के दोनों सालों का जिम्मा लिया और कहा, देखो जब भी तुम इस काबिल हो जाओ, यानी तुम्हारी नौकरी लग जाए, तब तुम वापस जो खर्च कर देना, चिंता मत करो। न इस न इस काबिल हुआ और न मैंने चिंता की। बच्चन का प्लान ये था कि मैं किसी तरह एक काम का आदमी बन जाऊं। उनके स्वयं अंग्रेजी में फाइनल कर लेने, दस साल के मास्टर के बाद और बीटी कर लेने के साथ साथ मैं भी यूनिवर्सिटी से डिग्री लेकर फारिग हो जाऊं, ताकि कहीं पैर जमा करे जो खड़ा हो सकूं, कोई नौकरी वोकरी मिल सके। सो कहाँ होना था, तो बच्चन साहब ने उनके स्वयं अंग्रेजी में फाइनल कर लेने, अंग्रेजी में एमए किया हुआ था, ये ध्यान में रखना। कहीं न कहीं ये बात पिताजी की सरकारी नौकरी को देखकर मेरे दिल में बैठ गई थी कि नौकरी नहीं करनी है। मैंने कभी कोई तर्क वितर्क अपने आप से नहीं किया, मेरा ख्याल है, और अब मैं साफ साफ देखता हूँ और कह सकता हूँ कि यह बस गोचुपने की हदें थी और पलायन निकल लिए। हिंदू बोर्डिंग हाउस के कॉमन रूम में एक सीट मुझे फ्री मिल गई थी और पंत जी की सहज कृपा से मैं कभी नहीं भूलूंगा, मतलब उनकी कृपा को इंडियन प्रेस से जो अनुवाद का काम, अगर सचमुच कोई बात मेरी समझ में आती थी तो वह एक यही थी कि अब मुझे कविता, हिंदी कविता गंभीरता से जो लिखनी है।
जिससे कि मेरा रब्त बिल्कुल छूट चुका था। मतलब कोई पूरी तरीके से कोई सिलसिला नहीं था, कोई संबंध नहीं था, कोई सरोकार नहीं था, बिल्कुल छूट चुका था। भाषा और उसका शिल्प लगभग अजनबी से हो चले थे। आखिर हिंदी फर्स्ट फॉर्म तो मेरी कभी रही नहीं और घर में खालिस उर्दू का ही वातावरण में पला बड़ा था ये। बीए में भी उर्दू एक ही विषय लिया था। गज़ल मेरी भावुकता और आंतरिक अभावों का अपने तौर पर भली बुरी एक मौन साथी थी, जैसे भी कुछ थी अपनी थी। अब देखिए यहाँ पर यह सवाल पूछा जा सकता है, मेरी भावुकता और आंतरिक अभावों का अपने तौर पर भली बुरी एक मौन साथी थी। तो भली बुरी एक मौन साथी थी, और मौन साथी किसके लिए है? गज़ल के लिए, ठीक है, उर्दू गज़ल के लिए। तो ध्यान में रखिएगा, ये सवाल पूछा जा सकता है। शायद विषयांतर हो रहा था, मगर बच्चन मेरे जिस साहित्यिक मोड़ मेरे हिंदी के पुनर्संस्कार के प्रमुख कारण बने। तो हिंदी की ओर मोड़ने का पुनर्संस्कार का कारण कौन बने? बच्चन साहब। मैं उनको मैं उसको यहाँ कुछ स्पष्ट करना चाहता हूँ। एक बार पहले भी सन तैंतीस में प्रीवियस का इम्तिहान दिए बिना ही यूनिवर्सिटी छोड़कर जा चुका था, मगर तब तक कुछ रचनाएं सरस्वती और चांद में छप चुकी थी। सरस्वती और चांद है जो पत्रिकाओं के नाम है। और बच्चन ने अभ्युदय में प्रकाशित मेरे एक सोनेट को पसंद किया और कहा था कि वास्तव में ये खालिस सोनेट अब बढ़िया है, यद्यपि मुझे उनसे मतभेद है। बहरहाल तो सन सैंतीस में भाषा यानी हिंदी मुझसे छूट सी चुकी थी। अभिव्यक्ति का माध्यम मात्र और सदैव एकांततः अपने लिए ही था, या तो अंग्रेजी था अफसोस, या उर्दू गज़ल। हाँ, आज एक बात के लिए मैं अपने पंछाई सीधे साधे जाट परिवार और अपने बचपन के युग को धन्यवाद देता हूँ कि किसी भाषा को लेकर कभी कोई दीवार मेरे चारों तरफ खड़ी नहीं हो सकी जो मेरे हृदय या हृदय या मस्तिष्क को घेर लेती। अफसोस इतना ही है कि मैं जमकर कोई साधना भाषा या शिल्प की नहीं कर सकता, एक ट्रैक पर नहीं चल सका। हिंदी ने क्यों मुझे उस समय अपनी ओर खींचा, इसका स्पष्ट कारण तो मेरी चेतना में निराला और पंत थे, उनसे प्राप्त संस्कार और <coughs> इलाहाबाद प्रवास और इलाहाबाद के हिंदी साहित्यिक वातावरण में मित्रों से मिलने वाला प्रोत्साहन रहा। और हिंदी आज भी अपनी ओर खींचती है, बावजूद कम से कम मुझ जैसों को दुखी और विरक्त करने वाले अपने संकीर्ण सांप्रदायिक वातावरण के वातावरण के बच्चन इस वातावरण को आज मर्दानावार झेल ही नहीं रहे हैं। अपनी कविता में उच्च घोष से बार बार बता भी रहे हैं जो चल रहा है घटनाक्रम, कि यह वातावरण किसी भी जाति के सांस्कृतिक इतिहास में कैसी हीन संकुचित मनस्थिति का द्योतक होता है। मगर सन सैंतीस में मेरा मेरा हाल ये था जैसे मैं फिर से तैरना सीख रहा हूँ। तीन सालों में बहुत कुछ भुला चुकने के बाद मेरी अंतश्चेतना का यही स्वर था कि बच्चन शायद मुझे इसीलिए इलाहाबाद लाए हैं, वह मैदान में उतर चुके हैं, बस ज़रा आर्थिक श्रम से निश्चिंत हो जाने की देर है। बहुत से बहुत बहुत से बहुत एक साल और मुझे भी मैदान में उतरना है अपने तौर पर, मुझे भी कमर कस लेनी, यही भाव मात्र मेरे मन में स्पष्ट था और मुख्य और कोई भाव नहीं। मुझे याद है कि बचपन एक स्टेंजा, मुझे याद है कि बचपन बच्चन ने एक नए स्टेंजा का प्रकार मुझे बताया था। स्टेंजा यानी एक पैराग्राफ कह सकते हैं, गीत का कोई चरण कह सकते हैं। मुझे बताया था स्टेंजा चौदह पंक्तियाँ, सोनेट नहीं था, सोनेट भी एक प्रकार का छंद होता है। चौदह पं चौ चौदह पंक्तियाँ और तुकों का एक प्रभावकारी विन्यास था। बीच बीच की अनेक पंक्तियाँ हेतुकांत मुझे बहुत आकर्षक लगा था वह प्रकार। मैंने तबीयत पर जोर डालकर उस प्रकार में एक रचना की थी। बच्चन को नहीं मालूम, मालूम किसी को भी नहीं, क्योंकि कभी है जो छपी नहीं। बच्चन के लिए तो वह कविता का एक बंद था, मेरे लिए वह एक बंद पूरी कविता ही हो गई। मगर मैंने जो लिखा वह वस्तुतः सोनेट से अलग रूप न ले सका, लगभग उसी प्रकार का। बच्चन ने तब तक उस उस अपने नवीन फॉर्म में कोई कविता न रची थी। खैर, बच्चन के निशा निमंत्रण की कविताओं के रूप प्रकार ने भी मुझे आकृष्ट किया। ये बच्चन का निशा निमंत्रण ध्यान में रखिएगा, पूछा जा सकता है। मैंने कुछ कविताएं उस प्रकार में लिखने की कोशिश की, मगर मुझे बहुत मुश्किल जान पड़ा। नौ पंक्तियाँ तीन स्टेंजा, नौ पंक्तियाँ और तीन स्टेंजा। प्राय सभी कवि उस छंद में लिख रहे थे उस समय, मुझसे नहीं चला। अगरचे कुछ पंक्तियाँ इस अभ्यास में शायद बुरी नहीं उतरी। निशा निमंत्रण की कवि के प्रति मेरी एक कविता, जिस पर पंत जी के कुछ संशोधन भी है, रूपाब काल में किए हुए, रूपा पत्रिका के जब वो संपादन करते थे उस समय, मेरे पास आज भी है, अप्रकाशित सुरक्षित है, उसका भी बच्चन को पता नहीं। मैं अपने कोर्स की ओर ध्यान नहीं दे रहा था, इससे बच्चन को क्षोभ था, थोड़ा सा दुख था, अतः गुस्सा भी था थोड़ा, यूँ कह सकते हैं आप। अतः मेरे मन में भी एक स्थायी संकोच। खैर, दो साल पूरे करके आखिरकार फाइनल का इम्तिहान मैंने कहीं भी नहीं ही दिया। बच्चन के साथ एक कवि सम्मेलन में भी मैं उसी साल गया था, शायद गोरखपुर था वो। मैंने देखा कि कविता में मेरा नया अभ्यास निरर्थक नहीं गया। सरस्वती में, सरस्वती एक पत्रिका छपी एक कविता ने निराला जी का ध्यान आकृष्ट किया। कुछ निबंध भी मैंने लिखे। रूपाब ऑफिस में प्रारंभिक प्रशिक्षण लेकर मैं बनारस में हंस कार्यालय की कहानी में चला गया। निश्चय हिंदी के साहित्यिक प्रांगण में बच्चन मुझे घसीट लाए थे। आज मैं स्पष्ट देखता हूँ कि मेरे जीवन की इस भरपूर और कैसे आकस्मिक मोड़ के पीछे बच्चन की वह मौन सजग प्रतिभा रही है जो दूसरों को नया प्रातिभ, नया जीवन देने की एक नैसर्गिक स्वाभाविक क्षमता रखती है। बच्चन ने प्राकृत बच्चन से मैं हमेशा ही प्राय दूर ही दूर रहता आया हूँ। यद्यपि दूर और नज़दीक की मेरी अपनी परिभाषा है और जिनके मैं अक्सर बहुत नज़दीक रहता आया, क्या उनसे बहुत दूर नहीं रहा। बहुत सी अनुपस्थित चीज़ें मेरे लिए उपस्थित ही के समान है और उपस्थित अनुपस्थित के और मैं बहुत नज़दीक है, जो बहुत मिलने जुलने चिट्ठी पत्री आदि में विश्वास नहीं करता। इस अध्याय को आपको एक बार और पढ़ना होगा अच्छे से।
आगे देखिए, करता बच्चन इसलिए मेरे काफ़ी करीब रहे, मगर बेसिकली सामान्य तौर पर उसी तरह जैसे एक कवि अपनी रचना के माध्यम से अपने करीब रहता है, अपने साथ रहता है, जिसे हम कभी नहीं मिलते या मिल सकते, युगों का व्यवधान होने के कारण ये युग एक ही जगह प्रस्तुत भी हो सकते हैं, अतः मिलने या न मिलने का कोई अर्थ नहीं बैठता। इसी तरह बच्चन अपने व्यक्तित्व में, जिसे कुल मिलाकर मैं उनकी श्रेष्ठ से श्रेष्ठ कविता से भी बड़ा आंकता हूँ, बहुतों की तरह मेरे भी नज़दीक हैं और यह एक बिल्कुल सहज और सामान्य और स्वाभाविक ही बात है। इसका सहज, स्वाभाविक और सामान्य होना मुझे अच्छा लगता है, मुझे बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि वह मुझे अपनी जगह पर मुक्त भी रखता है। मेरा अनुमान है कि और भी सैकड़ों व्यक्तियों को ऐसा ही अनुभव हुआ होगा। अनुमान ही क्यों, मुझको मालूम है कि हुआ है। मैं अपने इस अनुभव को विशिष्ट या विशेष नहीं मानता, वस्तुतः है ऐसा कुछ विशिष्ट या विशेष दुनिया में नहीं हुआ करता। बच्चन जैसे लोग भी दुनिया में हुआ करते हैं और वह हमेशा ही होते ऐसे होते हैं। असाधारण कहकर मैं उन, उनकी मर्यादा कम नहीं करना चाहता हूँ, मगर ये साधारण और सहज प्राय दुष्प्राप्य है, दुष्प्राप्य भी है। बात अजब है मगर सच है। तो ये हुई अपनी कक्षा 9 की कृतिका पुस्तक भी कंप्लीट। ठीक है, क्षितिज हो गई, कृतिका हो गई, यानी कि नाइन्थ की हिंदी की पुस्तकें अपनी कंप्लीट हो गई। जिस किसी भी साथी ने नहीं देखे हैं सभी पार्ट दोनों किताबों के, तो प्लेलिस्ट में जाकर है जो आप देख लीजिएगा। और फिर अनुरोध, नहीं किया तो आप लाइक करें, शेयर कर दें सभी दोस्तों के साथ, और पहली बार देख रहे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें ताकि हर वीडियो की सूचना आपको मिलती रहे। मेरा दूसरा चैनल है आदि की आवाज़, जिस पर मैं मोटिवेशनल वीडियो और कविताएं डालता हूँ। आज सुबह भी मोटिवेशनल वीडियो डाला है, आपको निरंतर वहाँ से कुछ न कुछ नया सीखने को मिलेगा और आपके अंदर एक सकारात्मक ऊर्जा का संचार होगा। जय हिंद, फिर मिलता हूँ।